प्रक्रण बै, पर्यावरणिय प्रदूशन, पाणी नू प्रदूशन, सारांश, विकास मानवी नू अधिकार होवा थी, जहां जमा विकास होई, कि देखाई, तैने विक्साववानो पूरो अधिकार मानवी ने छे, यंत्र विग्नानना क्षेत्र मां मोटी शोधो थवा थी, ओध्योगिक क्रांती थाई, अने विजली, रेलवेव, वाहनो, टैलिफोन, उध्योगो, अने इलेक्ट्रोनिक्स वगेर एक्षेत्रे मानवी ये घणो विकास साध्यो, परन्तु मानवी नी कुद्रती स्त्रोतों आ मर्यादित उप्योग नी व्रत्ती ने लिधे, जुदा-जुदा प्रदुशन नू उद्भव थायो, जेमाना परियावरन ना अंगो मानवी नू जीवन टकावी राखवा माटेना मुख्य तत्वो गणाय छे, चालो जानिये विविद प्रदुशन विशे, सैध्धान तिक समाज, उद्ध्योगों मा वप्रायलू गंदू पाणी, नदी, नालामा के जमीन पर छोडवामा आवे छे, जेने कारणे नदीनू पाणी, भूमीकत जल अने जमीन दूशित थाय छे, तेम जल चर प्राणियों पन नाश पामे छे, मोटा पाया पन शहरी करन थवाना कारणे, शहरोंनी गटरना पाणी ने पन नदीयो अनितलावों मा छोडवामा आवे छे, जेने लिधे पाणी ना प्रदुशन नी मोटी समस्या उद्पन थाय छे, उप्रांत अध्योगी करन थी वर्सादना पाणी तेमज उद्ध्योगों नू धुमाडों, गंद, वरस् प्रदुशित करे छे, तेल गालाण थी समुद्रनो पाणी प्रदुशित बन्यों छे, तेमज घणी न दियो गटर समान बनवा थी, तेना पाणी नो उप्योग खेती काम मत आए छे, जेने परिणा में उत्पन्न थता, पाक, घास चारो, शाक भाजी, प्रदुशको थी भर पूर्बने आचे, जल प्रदुशन थी कॉलेरा, कमलो, अने जड़ा उल्टी जिवारोगो फैलाए छे, जेने कारणे आजे लोको मुसाफरी, ओफिस, के शालामा जता बाला को, पोतानी साथे पाणी नी बोटल राकता थाया छे, कोई पन वर्गनी व्यक्ती, पचिते राजकारणी, खेडुत, उद्योगपती, शिक्षित व्यक्ती, कारीगर के कर्मचारी होई, प्रजाना हित विरुद्ध चेडा करता बिल्कुल खचकाता न थी आम जण प्रदुशन घटाडवा, उद्योगों ना पाणी ने शुद्ध करी, नदी नाला मा छोडवा, त्यमत सरकार द्वारा कडक नियंत्रन राखवु जोईये, अने पाणी नो विवेक पुरुण उप्योग दरेक मानविये करवो जोईये हवानू प्रदुशन, सारांश, पाणी नी जेम आजे हवाना प्रदुशने पन जगत मां मूटी समस्या हो भी करी छे, खनिज देलनों प्योग वध्वाथी पैट्रोल अने डीजल थी चालता वाहनू हवामा धुमाडों करे छे, अने विवद वायू ओ जिवाके नाइट रस ओक्साइड, कार्बन मोनोक्साइड, बेंजो पाईरिंग, अने कार्बन डाउक्साइड भिलवे छे, अने हवानी प्रदुशित करे छे सज़्धांतिक समज व्रुक्षोनू प्रमाणों छुथवा थी हवामा धुणनार रचकणों, तेमज जहरी वायू CO2 नू प्रमाण वध्वाला लाग्यों छे, जे ग्लोबल वार्मिंग नी समस्याने आमंत्रण आपी रहुँ छे हवाना प्रदुशन थी फेवसानी बीमारी, दम, हाफण, जिवा रोगों तेमज हवामा ओडता धुणना रचकणों थी, शर्दी, उध्रस, खांसी जिवा रोगों थाए छे वधू पड़ता प्रदुशन थी प्राणियों गोंगलाईने ब्रुत्यों पामी रहा छे, तेमज वाता वरणमा गर्मिंदू प्रमान वधी रहुँ छे परिणा में वायों वर्साथ साथे भरता ऐसीडनों वर्साथ थाए छे, जिव वनस्पती अने प्राणियों माटे हानी कारक साबित्थ ही रहुँ छे हवानों प्रदूशन खटाडवा उद्योगों अने लोकों माटे चौकस नियमों बनावी तैनों चुस्त पणे अमल थवो जोईए जैम के योग्य प्रमानमा धुमाडों के जहरी गैस फिल्टर थाए तिवा साधनों विक्साववा पर्यावरण जागरुती ना अभ्यानों चलाववा कसूरवार उद्योगों ने सरकारे कड़क थई बंद कराववा अथ्वा दंड करवो पैट्रोल डिजल नो विवेक पुर्ण उपयोग करवो तैमच सी एंजी अने पी एंजी नो उपयोग करवा सला आपवी वहनों मा पी उसी नो कड़क अमल कराव वो भूमीनू प्रदूशन सारांश भूमीनू प्रदूशन सहलाई थी नजरे पड़े तैम न थी छता आजे विकस्ता विश्व मां भूमीनू प्रदूशन खुबजवध्वा पाम्यों छे उद्योगो द्वारा रसायन मुक्त पाणी औने गटरोनू पाणी जमीन पर छोड़ी देवा मां आवे छे जे जमीन ने बगाडे छे उद्योगो के कारखाना वाला जरूर होई तेना करता वदू जमीन मिलवे छे कारण के तेमना मुझब ते भविश्यना विकास माटे होई छे सैध्धान्तिक समज उद्योगो नो विकास सारी खेती लायक जमीन पर थवा थी ते जमीन ने नुकसान करे छे तैमज उद्योगो पोतानो नकामो घन कचरो जमीन मा नाखी राखे छे वर्तमान समय मा प्लास्टिक नो उप्योग वध्योचे तैमज ते जमीन मा भरतु नाथी औने जमीन बगाडे छे उप्रांच शहरी कच्रो जमा खोखा, प्लास्टिक स्क्रैप औने रासानिक पदार्थो होई छे जे उन्डी सारी जमीनों खेतरों मा पड़े छे औने जमीन प्रदुशित करे छे बिजी बाजु खेडुतो द्वारा वदू उपज माटे रासानिक खातरोंनों वदू पड़तो उप्योग जमीनने बगाडवामा औने पर्यावरणने नुकसान करवामा मोटो भाग भजवे छे उद्ध्योगोना अने गटरोंना पाणीनों उप्योग उपजाओ जमीन मा थवा थी त्यमा पाक ता अनाज शाक भाजी दूशित थोय छे पर्यामेक शाय अने हाडकाना रोगो थाय छे त्यमाज उपजाओ जमीन ओची थता अनाज नी तंगी सरजावानी समस्याओ उबी थाय छे जमीन मा उमेराता प्लास्टिक अने कार खानाओना पाणी तेमज उद्योगोनों घन कचरों सुक्ष्म जिवानुओं माटे घातक बनी रहा छे जे जिवानुओं जमीन ने उपजाओ बनावे छे भूमी प्रदूशन घटाडवा नीचे ना केटलाक उपायो अपना वाजोईए प्लास्टिक अने केमिकल नो जरूर पूर्तों उप्योग करवो उपजाओ जबिन मा उद्योगों नस्थापवा पर्यावरण नो जतन करवो रासायनी खातर ने बदले जैविक खातरो तथा देशी खातरो वापरवा जन्तु नाशक दवाओ नो उप्योग विवेक पूर्ण करवो नकामा प्लास्थिक अने घन कचराने बाली ने के रिसाइकल करी तेनो नाशके फरिवार उप्योग करवो परंपरागत स्त्रोतों नो उप्योग वधारवो जैम के लीलो पडवास टपक सी चाई पद्धती उप्रांत पाणी नो बचाव करवा माटे द्वनी अवाजनू प्रदुशन सारा हवा औने जल प्रदुशन प्रांत द्वनी इटले के अवाजनू प्रदुशन पन दिवसे ने दिवसे वत्वाला आग्यो छे कारखानाओं मा चालता यंत्रो वहनुना आवाजना कारणी आवाजनू प्रदूशन उत्पन थयो छे सैद्धान्तिक समाज आपनी प्रजा औनी विश्वनी प्रजा उत्सव प्रिय होवा थी समगर विश्वमा उत्सव ओजवाय छे जेमा मोटा लाउट स्पिकरो बैंड वाजा ढोल डीजे वगेरे द्वारा द्वनी नू प्रदूशन थाय छे शहरों मा बस रिक्षाओ द्वी चक्री वहनू मूटा प्रमाण मा होवा थी अयोग्य जग्याई पार्किंग करवा थी वहनू नू भरावो थाय छे परिणामे अवाजनू प्रदूशन उत्पन न थाय छे द्वनी प्रदूशन थी गोंगाट ना कारणे बहराशा वाव प्रांत मांसिक स्वास्ते उपर पण खराब सर पड़े छे तेमज चीडिया पड़ो पण वधे छे वधू परता अवाज ती प्रकृती परपण विपरित तसर पड़े छे जमके घणा कीटको अने जिवानू ओ जे आपणा माटे उप्योगी छे ते नाश पामे छे अवाजना प्रदूशन ने घटाडवान उपायो हॉस्पिटल शाला के दवाखाना पासे नो हॉन के साइलेंस ब्लीज जे वाचिन्हों मुकवा जे आवाज प्रदूशन नी मारक्ता दर्शावे छे नागरिक तरीके पोता नी फरत समझी उच्सवो प्रसंगो दर्म्यान वदू पड़ता आवाज करता वाजिंत्रों वगाडवा नहीं वाहनू यूग्य समय सर्विस करावा तेमज पी यू सीना कड़क नियमों बनावा वस्ती गीच्ता ने नियंत्रण मा राक्वी उद्योगो द्वारा वनी करण करावो रस्ता ने आजुबाजो वरुक्षवावा जे वाहनूना आवाज ने घटाडवामा मद्द द्रूप बने रस्ताओ पहळा बनावा तेमज वधू पढ़ता ट्राफिक नी समस्या होई त्या वन्वे बनावा आगल जणाव्या प्रमाणे आपने प्रदूशन विश्वी माहिती मेलवी परंतु मानव निर्मित समस्याओ मा पाणी नू प्रदूशन अग्रस्ताने छे पाणी मानव माटे कुद्रतनी अमुल्य भेट छे तेमज घांधी जी ये कहेलू के जल जमीन अने जंगल इस सामुदाएक स्त्रोतो छे आम आ प्रदूशन सामेल लडवानी आपनी सहियारी सामुहिक जन चेतनानी जवाबदारी बनी गई छे माटे तेना माटे न उपायो शोध्वाज पडशे विद्यार्थियो आ प्रक्रण अही समाप्त थाय छे